एक तरफ लेबनान से हिजबुल्ला इसराइल में भायंकर मिसाइल और ड्रोन अटैक कर रहा है तो दूसरी तरफ गाजा में हवास और इसराइली बलों के बीच खूनी संघर्ष का खेल बदस्तूर जारी है गाजा के अलग-अलग हिस्से में फैले लड़ाके इसराइली बलों पर चौतर फाह हमले कर रहे है हमास के प्रतीरोधी गुट कई हिस्सों में अलग-अलग तो कई एक साथ मिलकर इसराइली बलों पर हमलावर है गाजा के चक्रव्यू में इस्राइली सेनिक बुरी तरहा पस्ते नदर आ रहे है एक साल के बाद भी आईडियाफ के लिए गाजा एक अबूज पहेली बना हुआ है यही वजह है कि गाजा में हमास का इस्राइली सेनाओं के साथ लगातार टक्राओ जारी है खास्तोर पर उत्री गाजा में जबालिया रफ्यूजी केम्प में आरपार की लड़ाई जारी है हाल ही में हमास ने दावा किया कि लंबे संगर्श के चलते इस्राइली सेनिकों की ताकत कमजोर पढ़ती जा रही है सेनिक जंग के लिए तैयार नजर नहीं आ रहे हैं इससे इसराइल को अलग-अलग मोर्चों पर भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है हमास की मिलिटरी विंग अलकासिम ब्रिगेड ने सफात्वी जंक्षन के पास एक इसराइली मेरकावा टैंक को निशाना बनाया है इस हमले में शवाज इंप्रोवाइजड एक्स्प्लोजिव डिवाइस का इस्तेमाल किया गया समू ने दावा किया कि लड़ाकों ने शिविर के केंदर में यासीन 105 एंटी टैंक आरपीजी से एक और मेरकावा टैंक को निशाना बनाया है इसके अलावा जबालिया के पूर्वी हिस्से में ब्रिगेड ने मोटर गोलों से इस्राइली एसेम्बली पॉइंट पर हमला किया हमास ने हमले के दावे की पुष्टी के लिए एक वीडियो भी जारी किया है फिलिस्तिनी इसलामी जिहाद की मिलिटरी विंग अलकुस ब्रिगेड ने एसकलावन और गाजा में कई बस्तियों में मौजूद इस्राइली जवानों पर रॉकेटों की बरसात की है अलकासिम ब्रिगेड ने जवालिया के पश्चिम में एक घर पर घात लगा कर हमले को अंजाम दिया इस दौरान पंद्रा इसराइली सैनिकों के समूपर शक्तिशाली विस्फोट अकुपकरन से विस्फोट किया गया इससे कई जवानों के घायल होने का दावा भी किया गया है इससे पहले राफा के पूर में एक इसराइली इंजिनिरिंग यूनिट पर बारूट से हमला किया गया इसके अलावा अबू अली मुस्तफा ब्रिगेड ने अलकुज ब्रिगेड के साथ मिलकर इसराइली जवानों पर साथ हमेम मोटर गोलों से बंबारी की है इसराइली मीडिया ने भी इन इलाकों की ओर से गाजा से रॉकेटों की बौच्छार की पुष्टी की है अलकुज ब्रिगेड के सैन्नी मीडिया ने आपके सिर हम से दूर नहीं हम देख रहे है लिखकर एक वीडियो शेयर किया है जिसमें लड़ाकों को अलग-अलग ठिकानों से इसराइल के पैदल सैनिकों पर सटीक निशाना साधते हुए दिखाया गया है लड़ाके घात लगा कर इसराइली बलों पर हावी होते नज़रा रहे हैं इमारतों से लेका टैंक में तैना जवानों पर अंदा धुन्द फाइरिंग कर उनहें गिरते हुए दिखाया गया है वहीं पॉपुलर फ्रेंट फॉर दे लिबरेशन ओफ फिलिस्तीन की मिलिटरी विंग अबू अली मुस्तफा ब्रिगेट भी इसराइली बलों पर काल बंड कर टूटी समू ने फिलिस्तीनियों और लिबनानी लोगों की रक्षा के लिए इसराइली सैनिकों पर धावा बोला लड़ाकों ने सेंट्रल गाजा पट्टी के दक्षिन पूर में किसुफिम के इसराइली मिलिटरी साइट पर रॉकिटों की बोच्छार कर जबर्दस तबाही मचाने का दावा किया है इतना ही नहीं हमास के लड़ाकों ने अलकुस ब्रिगेड और अलकासिम ब्रिगेड और उमर अलकासिम फोर्सिस के साथ एक जॉइंट आपरेशन को अंजाम देने का दावा किया है इसमें लड़ाकों ने मिलकर जबालिया के पूर मेश सिविल एड्मिनिस्टरेशन बिल्डिंग के पास कोहरा मचाया इसराइली सैनिकों और वाहनों के जमावडे पर जोरदार हमला किया समू ने इससे जोड़ा एक वीडियो भी साजा किया है इसमें कई तोप खाने के गोलों के बीच हिजबुला के पूर्वचीफ हसन नसरला और कई बड़े कमांडरों की तस्वीर दिख रही है इसके बाद लड़ा के एक के बाद एक इसराइली बलो को निशाना बनाते हुए तगड़े हमले करते हैं वहीं अलनासर सला अलदीन ब्रिगेड ने गाजा के दक्षिन पस्चिम में नेजरी मैक्सिस में इसराइली कमांड और कंट्रोल पोस्ट पर 107 mm के रॉकेट दागे हैं इस दोरान कई इसराइली जवानों के हताहत होने की खबर भी सामने आई है दावा है कि इसराइली सेना ने भी ताजा हमलों में कई जवानों के नुकसान पहुँचने की पुष्टी की है प्रतिरोद के लड़ा के लगातार गाजा के अलग-अलग कोनों में इसराइली सेनिकों को पीछे धकेलने का काम कर रहे हैं वाजरि को मैं।